हेलो दोस्तों शाम हो चुकी है और अभी मैं निकल पड़ा हूँ नाइट लाइफ कैप्टेर करने के लिए यह देखिए यह है नजारा यहां का यहां का फायर स्टेशन तो यहां पे गाड़ी के बाहर वो जो है लिखा हुआ है बॉम्बा आइटिंग मेभी यहां पे लुकल यहां पर एक खासियत है दोस्तों मैं आगे चलके आपको बताता हूँ यहां पर हर गली में आपको पेंटिंग्स बनी हुई मिलेंगी और कुछ उसके उपर लिखा हुआ दिखाई देगा यह देखिए कि देख रहे हैं मेरे पीशे आप यह लिखा हुआ है इसके उपर मैं पढ़के बताता हूँ विक्टोरिया स्ट्रीट कोर जोन जोज्टाउन वर्ल्ड हेरिटेज साइट तो यह हां की हेरिटेज साइट में से हैं यहां की हर स्ट्रीट पे इस तरह से आपको थोड़ी थोड़ी दूर पे यह चीज़े देख इंटरसेक्शन है यह देखिए यह कोई पप का यह एंट्रेंस है और यह भी मैं आया हूँ जासे में में रोड की तरफ जाओंगा यह राइट साइट पर क्रॉस करते हुए अब शाम हुई है तो काफी विजिटर्स जो टूरिस्ट है वो बहार निकले है रोड पर आपको तूरिस्टी तूरिस्ट नजर आएंगे अब आप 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 यह मेरी पीछे दूर आपको दिखाई दे रहा हुगा है होटी छोडी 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 लाइट लरही है यह बेसिकली यहां का कॉनेश टाइब सी साइड का एरिया है एक्चली यहां पर जो है लाइफ म्यूजिक बज रहा है देख सकते हैं आप यहां पर लिखा हुआ है और यहां पर चाइनीज टेंपल यह देख सकते हैं तो दोस्तों भी फाइनली मैं पहुंचा हूँ स्टेशन एक्चली यह बस स्टेशन है यहां पर अलग-अलग तरह की बसे से यहां जो सीटी जैसे मैंने पताया था कि फ्री बस होती है तो मैं वो सीटी बस पकड़ूंगा इसमें फ्री ट्रेवल कर सकते हैं अभी मैं दिखा दिखाता हूं आपको यहां का यह देखिए सब्सक्राइब करते हैं दोस्तों फ्री का टूर यह मेरे साथ में कुछ यातरी बेटे हुए यह पीछे की तरफ दिखाई देंगे आपको यहां पर एक स्क्रीन भी लगी हुए देखिए इसको देख सकते हैं कैट पिनांग फ्री कैट पस तो दोस्तों हमारा सफर शुरू ह हो गया बस चल पड़ी है कि उससे बढ़िया बाद यह दोस्तों अगर आपको कोई पॉइंट अच्छा लग रहा है और आप चाते कि उदर उतरना है तो आप उतर सकते हैं और यह वापस तोड़ी देजरी देख बस राउंड भारती रहती है आप उसमें चांड़ सकते हैं यह दोस्तों मेरे पीछे है श्री कृष्णा टेंपल यह आप देख सकते हैं कि यह सारी बिल्डिक दिखाई दे रही है कि श्री कृष्णा टेंपल है इसके लिए आपको उतरना पड़ेगा यहां पर देखें लिखा हुआ है स्टेशन नंबर 8 यह पुलिस डिपार्टमें का ओफेस है बहुत पिशाल बिल्डिंग है यह तो यह दोस्तों जो ओल्ड जॉज टाउन है इसकी खासियत यह इसकी हर एक गली में आपको इस तरह की पेंटिक देख सेंगों मिलेंगी दिवारों के उपर बने हुए स्क्रिप्चर्स हैं कुछ काट टूल्स टाइप बने ह यह देखिए मेरे उपर देख रहे हैं आप तो दोस्तों यह केंबेल स्ट्रीट इसी को चाइना टाउन बोलते हैं अब क्योंके यह मार्केट बंद होगे अभी सिर्फ आपको रेस्टोरंट्स को ले हुए मिलेंगे जगा जगा के उपर दोस्तों यह मिलेंगी यह आप इसवे लिकाओ है है I forgot the keys to my shop देख सकते हैं यह देख सकते हैं यह देख सकते हैं यह यह पहले वाली लेन से जादा happening lane दिखाई दे रही है इसदाद अलता है कर दो सकती है में घौत ब्लाइज़ आपने लोगद है। में जाओंगा आपको दिखाता हूं। तो दोस्तों देखें यह मेरे पीछे आपको टेम्पल नजर आ रहा होगा यह एक टेम्पल है जो लिटिल इंडिया के पास है मैंने अभी दिखाया था एक मज़िद है मज़िद के उपोजिट साइड पे थोड़ा सा वाकिंग डिस्टेंस एक मिनिट का भी नहीं है तो यू कन सी दिस टेम्पल यह यह देखिए तो एक रोट की तरफ पस्जिद है उसके उपसिट रोट के उपर टेम्पल है और थोड़ा सा आगे आएंगे एंपल से लिटिल इंडिया से भाहर निकलके तो यह आपको इस दिखाए देगा कि अभी खाने का जुगाड़ करने का अभी सोच रहूं क्या खाऊं यहाँ पर सारे इंडियन रेस्टोरेंट्स ही हैं डोसा ढूंड रहा हूं मैं दोस्तों कहीं अगर मिल जाए तो अजरा डोसा पाटी करेंगे तो भाई लोग तुमारे भाई ने फाइनली जुगाड कर लिया मसाला डोसा ढूंके निकाल लिया है यह मैं आया हूं एक रेस्टोरेंट है इसका नाम है बैंबू मसाला बिर्यानी तो यह बैंबू मसाला बिर्यानी रेस्टोरेंट है जहां पर मैंने ओर्डर किया एक मसा सब्सक्राइब दोसा और एक और जूस अपने के यह बंदा एक्शली सुभा में मुझे बिला था मैं इसको अड्रेस पूछ रहा था तो पैशान गया मुझे वह बोला वेलकम सर वी आर सब दोसा फोड़ा सब्सक्राइब दोड़ना पड़ा दिक्कत हुई स्ट्रीट फूर् करी है चिकन है फिश है यह सब कुल मिल जाएगा मगर यह जो जगह है सिर्फ इसी पर आपको मसाला डोसा वागरा में सकता है जो अपने को टिपिकल साउथ इंडियन फूड जो बंबाई में खाते है और अगर खाने का रहेगा तो इधर आ सपते हुआ है अपना मसाला डोस इसमें अपने पास चटनी भी है कोकोनट चटनी और सांबर है और एक दूसरी चटनी भी है जो लसन की चटनी होती हो है अभी दोस्तों मैंने बस जो ली थी यह आप लोगों को इंफर्मेशन दे दिये के बस से आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं मगर यह जो टाउन है इतना इ अब बस सिर्फ एक ही स्टॉप के लिए यूज करी अभी मैं वह से चाइना टाउन करीब था चाइना टाउन के अंदर में थोड़ा सा बटकते बटकते गुमते लेटल इंडिया की तरफ आया लेटल इंडिया पर आते-आते मुझे फिर एक टेंपल मिला एक मस्जिद मिली और एक चर्च है तो दोस्तों आप अगर चाहो आपके पास ट्रेंथ है तो पैदल भी गुम करते हो और नहीं गुम सकते हो तो सबसे बढ़िया है C.A.T. Bus Services यूज कर लो तो इस अप टो यू जैसे कि मैंने बताया था ग्रैब तो है अवेलेबल तो आप ग्रैब बुला सक है तो आप वो भी ले सकते हैं मगर यार जब मैं तो बोलूगा सजेस्ट करूंगा जब फ्री बस अवेलेबल है तो लोकल बस के अंदर क्यों कुमना तो ठीके दोस्तों अभी यार मेरा डूसा हो रहा है तंडा इस पर मैं भी बैटिंग करना चालू करता हूं इस तक मेरा दूस आ रहा है हुष है कर दिए थ्सव! कर दो प्रवब्र नंटम्क बनत उर इह आसे अ अर आस रहलोब्र बोर आसे के उचे हो टक अअच़ कर दो और और के ओर प्यूबव़ रहुब हम कौक्पाहिं oh चुछ पुछ हिचिपबा Jackie कर दो कि प synerξip हिचिपबा कर दो कि प्राइच कर दो όож हिचिपबा कि प्रेप कि आद हिचिपबा Κिनल बड़ती बड़ती दिवा बड़ती बड़ती धुछ दिए दिए सुछार थै।